वेल हलो गाज़ वेलकाब डू सफलताक्ष चैनल डिस इस अवर चैनल और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आप लोग को जीएस पड़ा रहा हूँ जीएस में आपका सबसे पहला टॉपिक जो है जो है जोगोर्फी में वो गरवार हूँ आप लोग को जैन आफ्टर जश्टिसे इंडिया की लोकेशन इंडिया की आप लोग को बताया था समान पर्चे में किस पोजिशन पर आता है इंडिया ठीक है तो इसमें हम लोग बात करेंगे और चर्चा करेंगे किसकी इसमें हम लोग बात और चर्चा करेंगे भारत यवं करकरेखा के बारे में तो जैसा कि मैं बना सकता था जितना की तो एक रफली फिगर मैंने आपको दिखाने के लिए बनाए हुआ है कि इसमें करकरेखा के बारे में बताने के लिए तो चले जान लेते हैं देखें बहुत सारी ट्रिक्स आपकी बनती हैं करकरेखा की याद करने के लिए कर सकते हैं याद बट एक बार understanding आपको समझना बहुत ही आवश्यक हो जाता है ठीक है तो चले देख लेते हैं लोग जैसा कि पता है आप लोगो को कि भारत में जो है करक रेखा भारत से जो है करक रेखा गुजड़ती है आपकी मतलब कि ट्रॉपिक अफ गांसर यnantा जीशको बोलते हैं जो तरीकषी की आपकी रेखा हें होती है ट्रॉपिक अफ कैंसर और ट्रॉपिक अफ कप्रीकॉन ठीक है एक प्वेटर आपका है जैसे माली जी एक ग्लो़ब है चोटा समय यहां पर उधाराण देता हूं बीच में आपका equator होता है 0 degree भूमत दिरेखा इसको कह देते हैं उपर आपका रहता है Tropic of Cancer 26 degree यहाँ पे कह सकते हैं North और 26 degree नीचे रहता है Tropic of Capricorn ठीक है? करकरेखा और मकरेखा तो equator के यह दोनों दरफ रहती है ठीक है? तो अपने यहाँ से जो भारत की बात करें तो यहाँ से Tropic of Cancer मतलब की करकरेखा गुजरती है चले बात कर लेते हैं हम लोग करकरेखा की तो करकरेखा बेसिकली जो है आठ राज्यों से गुजरती है आपकी यह आप लोगों को पता होना चाहिए कोशन आता है आपका की करकरेखा भारत में कितने राज्यों से गुजरती है तो करकरेखा जो है भारत में आठ राज्यों से गुजरती है ठीक है? कौन-कौन से राज्यों से यह आपको पता होना चाहिए लाइन वाइस पता हो तो ज्यादा बेटर होता है ठीक है तो चले हम लोग देख लेते कौन कौन से राज जो से इसमें गुजरती है देखें ये इंडिया का मैप मैंने बनाया हुआ है और ये आपकी करकर रेखा यहां से इस्ट और वेस्ट अगर हम लोग वेस्ट से बात करें वेस्ट टू इस्ट की और चलें मतलब की पश्चिम से पूरब की और चलें तो पहला हमारा जो राज पढ़ता है करकर एक हाथ से गुजरने वाला वो पढ़ता है हमारा गुजरात ठीक है क्या पड़ता है गुजरात तो पहला हमारा हो गया गुजरात सेकंड नमबर पे अगर हम लोग बात करें तो यह हमारा पड़ जाएगा राजस्थान जो कि बिल्कुल गुजरात से आपका टेस्ट करते हुए इसकी बांडरी जाती है ठीक है जिसकी राजस्थानी है भोपाल नेक्स हम लोग चलते हैं तो यह आपका चौथा नमबर राज जी यह आपका पड़ जाएगा जारखंड जो कि मैंने यह आप पर दिखाएगा जारखंड जो कि बनाए हुआ है चोटा सा यहां पर पार्ट बनाए हुआ है जारखंड का और थोड़ा सा उपर जाएंगे तो इसके यह पड़ता है आपका 36 गड़ यहां पर तो यह पांच्वा नमबर आपका राज्य हो गया पहला गुजरात दूसरा राजस्थान इससे लगा हुआ तीस पांच्वा आपका 36 गड़ और छठे की बात करें फिर हम लोग यहां पर आपका जो में लैंड इधर का है आपका वहां पर पड़ जाता है वेस्ट बेंगॉल या फिर पश्चिमंगाल जिसकी राजधानी है आपकी कोल करता क्लियर यहां तक क्लियर हो गया एक दो तीन चा यहां पर इसको बोल देते है नौर्ठीष्ट के जो भी आपके सेवन्हिक इस्टेट हैं ठीक है जिनकों कि हम लोग सेवन्हिकितर के नाम से दिया जाना जाता है साथ बेहनों के नाम से जाना जाना जाता है तो इसके आपकी दो राजधे पढ़ते हैं इसमें आपको Khonfuse क करता है क्या करता है यहां कि तो आपको करता है यहां प्रदेश चारे सारे आपको दे दे बाकि MP आपको जानते हैं MP से तो आपकी जाती है करकर रहे तो मिजोरम और मड़ीपुर मिघाले तीनों में आपकी बहुत सबसे पूर्वी कह सकते हैं तो यहां पर आपका मिजोरम पड़ता है जो कि नौर्थ इस्ट आपकी स्टेट है सेवन सिस्टर्स के अंतरगत आ जाती है अगर हम लोग उल्टा अगर बात करें मतलब की पूरु से पश्चिम के लेके चलें तो आपका पहला पड़ेगा मिजोर दूसरा त्रिपुरा सिर्वेस्ट बेंगाल फिर आपका च्छतिसगर फिर जार्खंड और फिर एंपी राजस्थान और गुजरात ठीक है और ओर आपका पड़ेगा मिजोरम है तो यह आपके जो राज्च हैं जो की जिस्से की ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मतलब किकारगरेखा गुझरती है कितने राज्यों से जाती है अठ राज्यों से जाती है पहला question आपका ये बन गया second question है कि कौन-कौन से राज इसमें है पहले आप इसको ऐसे बता सकते हैं याद करके एक figure out कर सकते हैं गुजरात, राजस्थान, MP फिर उसके बाद जारखंड, छत्रिजगर, वेस्ट बिंगॉल त्रिपुरा और इसके बाद लाश में मिजोरा, ठीक है यहाँ पर मेगाल है, मत याद करिएगा मणीपूर, मत याद करिएगा नहीं तो confusion होगी इसमें और गलत कर देंगे आप तो इसको अच्छे से याद कर लिजेगा ठीक है, तो यह आपका ऐसे देखना बहुत जुरूरी है अच्छे यह तो होगी आपकी ट्रॉपिक ओफ का एंसर की बात अब अगर हम लोग चले, तो यह आपका एक question पुछा जाता है, put up किया जाता है question examination में कि यह आपकी नीचे इसकी equator जैसे कि मैंने एक रफली फिगर बनाया हुआ है यह स्रिलंका यहाँ पर और इसके नीचे आपका थोड़ा सा नीचे और जाएंगे, यह आपका अंड़मान निकोबार इधर ठीक है, एंड लिख सकते हैं जिसकी राध्धानी आपकी क्या है राध्धानी, कॉमेंट बॉक्स में आप लोग बताईएगा, ठीक है अंड़मान निकोबार की राध्धानी, ओके तो यहाँ पर इसके नीचे अगर हम लोग चलते हैं तो यहाँ पर आपका equator बढ़ जाता है, जीरो डिगरी इसको क्या बोलते हैं वो मद रिखा ठीक है, यह पर जाता है आपका equator जैसे कि मैंने आपको यहाँ बताया, जीरो डिगरी equator और यह आपका traffic of cancer इंडिया आपका यहीं पर लाई करता है, इस जगे पर ऐसे ऐसे करके मैं आगे जब विस्ट का बोल बढ़ाऊंगा, तो अब इंडिया की position भी वहाँ पर बताऊंगा तो यह आपकी equator होगे, equator से आपका जो traffic of cancer है, वो कितनी यहाँ पर distance यहाँ पर रखता है, यह आपको पूछा जाता है तो 23 degree, 30 minutes ठीक है, मतलब 35 degree अगर north पर जाएं हम लोग, तो हमारा traffic of cancer मिल जाता है equator से, मतलब जो एक तरीकी से distance इसकी एक तरीकी से कह सकते हैं, तो 35 degree north की तरफ हम लोग अगर चले equator से, तो हमारा मिल जाता है traffic of cancer मतलब की करकरेगा ध्यान देखिएगा, यह आपका पूछा जाता है question एक ची और में बताना चाहूंगा 21 June आपका एक date दी गई है 21 June मैंने क्यों लिखा हुआ है, वो समझ लीजिए 21 June को सूर जो है उत्तरायान होता है मतलब करकर एखा के कह सकते हैं, उत्तर में होता है और उपर जाने पे हमारे दिन की जो अवद ही होती है वो बढ़ जाती है, ठीक है, करकरेखा से उपर की और जाने पे, नॉर्थ की और जाने पे हमारे जो दिन की अवद ही होती है, वो बढ़ जाती है तो 21 June मैंने इसी वज़ा से इसमें लिखा हुआ है एक चीज़ और पुछा जाता है अपका question बीचो बीच मैंने क्यों लिखा हुआ है कि करकरेखा एक तरीके से इंडिया को दो भागों में divide कर देती है two parts में divide कर देती है कैसे क्योंकि ये आपका बीचो बीच से जाती है इंडिया के बिलकुल ये बीचो बीच से यहाँ पे जा रही है तो आधा भाग आपका उपर हो जाता है आधा भाग नीचे हो जाता है ठीक है तो ये हो गया आपका third number point चौतर number point मैंने सिक्किम राजस्थानी सोज़ा से लिखा हुआ है कि जो हमारा सिक्किम से अच्छान गुजरता है सिक्किम आपका इस साइड यहाँ पे पड़ेगा जिसकी राजस्थानी आपकी है गंग टोक क्या है गंग टोक ठीक है सिक्किम तो सिक्किम से जो हमारी अच्छान से जाती है वहीं हमारी राजस्तान से भी गुजरती, मतलब कुछ इस तरीके से ऐसे-एसे गुजरती होगी, ऐसे-ऐसे करके, ठीक है, आप map देखीगा, तो और अच्छे से सबन में आएगा, map लेके जब बैठेंगे, तो इस तरीके से आपका कुछ गुजरता है, तो सिक्किन से जाने वाला जो भी अच्छान्स होता है वो राजत्सान से भी उजरता है इसी तरीके से जैसे जैसल महर की हम लोग बात करें तो बात्तर डिगरी पे यह भी अच्छान्स पे आपका इस्तित है जैसल महर आपको बता है ठीक है तो काफी important हो जाता है यह जितने से यह करकर एखा से संबंदित हैं अगर इसमें आपको कोई भी डाउट हो या उपर मैंने जम्मू का समेर एक ऐसे दिखा दिया बाकी तो और इसके बारे में हम लोग बात करेंगे यहां पर आपके अगर इसके बहुत सारे उसकी आगे हम लोग चर्चा करेंगे तो यह आपको याद रखना है जो मैंने बताया फिरसे एक बार रिपीट कर देता हूं आठ राज्यों से आपकी गुजड़ती है एक किस जून मैंने आपको बता दिया है बीचोबीच से आपकी यह गुज़ती ह करकर रेखा और कितनी इसकी डिश्टेंस से तो 23 डिग्री 30 मिनट नौर से जाने पर यह आपकी टॉपिक ऑफ कैंसर मिल जाती है एक्क्वेटर से ठेक है तो आज की वीडियो में गयाज इतना ही रखेंगे यह आपका जो समान परिचे था समान परिचे का यह आपका भाग नं तो मुझे जरूर मैसेज करें कोमेंट बाक्स में जरूर लिखें आपको अगर अच्छा लगा हो अगर आगे और पढ़ना चाहते हो तो लाइक कर दीजिए शेर कर दीजिए सस्क्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन को जरूर प्रिस कर ले थैंक यू